और इसमें हम JAINISM की हिस्ट्री जैसे बुद्धिज्म में कवर की वो करेंगे। इसमें हम JAINISM की टीचिंग्स, JAINISM के फिलॉसफी, JAINISM के बिलीफ, JAINISM की काउंसिल्स एंड लिटरेचर भी करेंगे। अभी बिगिनिंग करते हैं हम JAINISM को मिलने वाली रॉयल पैट्रॉन्स की, सपोर्ट की, क्योंकि किसी भी इस तरह के रिलीजन को अपने आप को अगर फैलाना है ऑलरेडी एग्जिस्टेंट कस्टम्स के बीच में, जैसे वैदिक कस्टम इंडिया में था, ऐसे में उन्हें पैट्रॉन्स की जरूरत है और वो तभी मिल सकते हैं अगर आप किसी ना किसी वे में उन रॉयल या बिजनेस हाउसेस के लिए कुछ रेलेवेंट कंट्रीब्यूट करते हैं। मतलब अगर उनको किसी तरह का कोई सोशल, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल अगर अपलिफ्टमेंट मिलता है आपके आने से, तो वो आपको समर्थन करते हैं। That is important. और JAINISM इस मामले में गुड था। JAINISM और बुद्धिज्म की टीचिंग्स काफी मैच करती हैं आपस में। जैसे नॉन वायलेंस की कंसेप्ट दोनों ने दिया। मुद्दे की बात देखें तो पांच महाव्रत, जैसे सत्य यानी कि सत्य बोलना, अस्तेय माने चोरी नहीं करना, अहिंसा यानी कि वायलेंस नहीं करना, अपरिग्रह कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ नहीं करना, और ब्रह्मचर्य, ये पांचों चीजें JAINISM की है, जिसमें से पहले चार बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बिजनेस क्लास के लिए और रॉयल घरानों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो किस तरह के रॉयल पैटर्न इन्हें मिलते रहे, ध्यान से समझिए। JAINISM ये कहता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का समर्थन इनको मिला था। उसका रीजन क्या है? क्योंकि एक कंसेप्ट ये है कि जब 12 साल का अकाल मगध में पड़ा था, जब भद्रबाहु के साथ चंद्रगुप्त मौर्य दक्षिण गया और कर्नाटक में हसन डिस्ट्रिक्ट में श्रवण बेलगोला नाम की जगहों पे चंद्रगिरी नाम के पर्वत पर चंद्रगुप्त मौर्य ने कला कलेश खत्म किया। समझ आएगा कि कला कलेश क्या है। इसको खत्म करने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने जो, जो एक्टिविटी अपनाई थी वो थी संलेखना, संलेखना विधि, और आज उसे हम कहते हैं संथारा। इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट और JAINISM में डिस्प्यूट है, ठीक है। तो संलेखना विधि, संथारा विधि क्या है अभी क्लियर हो जाएगी। तो इस विधि के बारे में जिक्र आता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने इस तरह से अपनी देह त्यागी है और ये JAINISM की पद्धति, तो वो जैन सपोर्टर था ऐसा कहते हैं। इसका कहीं और कुछ एविडेंस नहीं मिलता, बट पाटलिपुत्र में फर्स्ट जैन काउंसिल हुई है। इससे लगता है जैसे मौर्याज कहीं ना कहीं सपोर्टिव थे जैनिस को। तो क्लियर कट एविडेंस मिलते हैं। जो अशोक का पोता है यानी कि ग्रैंडसन है संप्राति, ये संप्राति जो है ये फॉलोअर है JAINISM का, इसके प्रमाण है, संप्राति फॉलोअर है JAINISM का। और भारत में सबसे earliest evidence of Jain statues मिलता है लोहानीपुर से, लोहानीपुर से, और ये है पटना, आ, पटना, वही पाटलिपुत्र, तो लोहानीपुर से। ये अर्लीस्ट एविडेंस है जैना स्टैच्यूज के, जैन की जो जिन की जो मूर्तियां बनती हैं उनके अर्लीस्ट एविडेंस है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो नेक्स्ट अभी हम सेकेंड सेंचुरी बीसी के अराउंड चलते हैं, सेकेंड सेंचुरी बीसी। और इस सेकेंड सेंचुरी बीसी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये जो इंडिया है, इंडिया का जो उड़ीसा का एरिया है, कोस्टल उड़ीसा, जिसको कलिंग कहा जाता था, कलिंग में सेकेंड सेंचुरी बीसी के अराउंड एक रूलर है खारवेल, खारवेला। तो खारवेला के समय में ऐसा कहा जाता है कि उसने जिन्न की मूर्तियां बनवाई हैं, और खारवेला की जो वाइफ थी उसने यहाँ पर कलिंग में केव्स बनवाई हैं जैन तीर्थंकारों के लिए, जैनों के लिए केव्स। और यहाँ पे उदयगिरी की और खंडगिरी की पहाड़ियों पे जो केव्स मिलती हैं वो जैनों से रिलेटेड ही हैं। तो आपसे पूछा जाएगा उदयगिरी और खंडगिरी की पहाड़ियां किस धर्म से जुड़ी हैं? जैनों से जुड़ी हैं। और ये बात इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि JAINISM भारत में बहुत पुराना रिलीजन है, बहुत पुराना रिलीजन है। और ऐसा कहते हैं कि जब महापद्मनंद मगध की पोजीशन पर बैठा था तब उसने कलिंग को पहले हराया है और फिर वो वहां से जिन्न की मूर्ति घसीट के संगल डाल के मगध ले आया है, पाटलिपुत्र लेके आया है। तो मतलब कलिंग काफी पुराने समय से ही माना करता था जिन को, जैन को। अब नंदों के बाद, नंद के चले जाने के बाद, महापद्मनंदा के बाद धनानंद आया, तो इस दौरान कलिंग ने खुद को फिर से अलग कर लिया था, खुद से छुड़वा लिया था फिर से नंदों के बाद। तो दोबारा कलिंग को कब्जा किया है अशोक ने, और उसके बाद कलिंग नहीं खड़ा हो पाया। तो ये जो कहानी है, जब दोबारा अशोक के बाद फिर कलिंग जो आता है सेकंड सेंचुरी बीसी में, वहां पर अब एक पर्सन है खारवेल। तो खारवेल अपने इनहेरिटेड कल्चर को ही कंटिन्यू कर रहा है ऐसा लगता है, और यहाँ पर वो और उसकी पत्नी उनके लिए गुफाएं बना रही है और मूर्तियां का निर्माण कर रही है। तो आपको यहाँ से पता होना चाहिए कि इस तरह उड़ीसा की तरफ ये फैलता है, इंपॉर्टेंट। इसके बाद अगर हम बात करें, ये सेंट्रल इंडिया, ये डेक्कन का एरिया है, और यहाँ पर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि जो कृष्णा नदी इस तरह से बहती है, तुंगभद्रा बहती है, तो इसके बीच का ये इलाका, यहाँ पर अलग-अलग डायनेस्टीज आएंगी। आप देखेंगे चालुक्यास भी होंगे, राष्ट्रकूटास भी होंगे, कादम्बास भी होंगे और गंगास भी होंगे। तो चालुक्य, राष्ट्रकूट, कादम्ब, गंग, ये सारे रूलर और ये सारे के सारे जैन समर्थन रहे हैं। तो ऐहोल से और बादामी से, जो ऐहोल और बादामी यहाँ की कैपिटल है, तो ऐहोल और बादामी से जो हमें गुफाएं मिलती हैं या जो अदर एविडेंस मिलते हैं, वहां से पता लगता है कि ये जैन सपोर्टर थे। तो आपसे पूछा जाएगा कि ऐहोल और बादामी की गुफाओं से किनके प्रमाण मिलते हैं? जैनास के प्रमाण मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पर गुजरात काठियावाड़ का इलाका और राजस्थान का इलाका, इन दो एरियाज में भी ये रिलीजन पेनिट्रेट हुआ JAINISM. और इसका एविडेंस इस बात से मिलता है कि अगर आप सिद्ध राजा जयसिंह का जिक्र देखें तो वहां पर वो इन मंदिरों का निर्माण कराते पाए जाते हैं जोधपुर में, जहाँ पे रणकपुर के मंदिर है। तो जोधपुर के पास आपको रणकपुर टेम्पल दिखेगा। रणकपुर के मंदिर आज बहुत फेमस हैं, ये रणकपुरा के मंदिर ये आपको जोधपुर के पास नजर आएंगे। इसके अलावा माउंट आबू पे दिलवाड़ा के मंदिर, ये भी आपको राजस्थान में नजर आएंगे ना। Mount Abu highest, Guru Shikhar highest peak है किसकी, अरावली की। तो इसी तरह से माउंट आबू भी है वहां पे, माउंट आबू में गुरु शिखर ये हाईएस्ट पीक है। तो यहाँ पर आपको मिलते हैं दिलवाड़ा के टेम्पल, ये भी किनसे जुड़े हैं, जैनियों से। तो जय सिंह का समर्थन देना, रणकपुर का मंदिर जोधपुर के बगल में होना, फिर अगर आप ध्यान से देखें तो चित्तौड़ के किले पे जैन फोर्ट बना, जैन पिलर लगा हुआ है, दे ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो इन सारी चीजों से पता लगता है कि गुजरात और राजस्थान के इलाकों में इनकी अच्छी पकड़ हुआ करती थी। इसके अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पर तमिलनाडु में कांची के इलाके में 110 एडी के अराउंड एक रूलर है सामंत आभारा, सामंत आभार। तो सामंत आभार के समय में यहाँ पर भी JAINISM को प्रमोट करते पाया गया है। तो तमिलनाडु का कांची है, भारत में उड़ीसा है खारवेल रूलर, उसके बाद डेक्कन और हैदराबाद, आंध्र प्रदेश का हैदराबाद और कर्नाटक का मैसूर है। यहाँ पर आपको अलग-अलग रूलर जैसे चालुक्य हुए, राष्ट्रकूटा, कादम्ब और गंगाज। इसके अलावा राजस्थान और गुजरात का इलाका, इन सारे एरियाज में आपको JAINISM फैलता दिखेगा। और अगर ध्यान से देखें तो कनिष्क के समय में आपको JAINISM मथुरा में भी पेनिट्रेट करता दिखेगा और हाई लेवल पर जैन आर्ट मथुरा में भी फैलती है। तो कुल मिला के यहाँ से ये पता लगता है कि JAINISM पैन इंडिया फैला हुआ था। अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग रूलर्स ने इसको समर्थन दिया है। वो बात अलग है कि मौर्यों के बाद इन्हें नॉर्थ इंडिया में समर्थन मिलना उतना नहीं रहा, बंद हो गया, लेकिन साउथ में समर्थन मिलता रहा। तो आपको एक क्वेश्चन आता है, जैसे बुद्धिज्म में महायान और हीनयान के ऊपर क्वेश्चन है, वैसे इसमें भी एक क्वेश्चन है कि किस किस एरिया में किस किस तरह से ये फैले हैं। तो ध्यान से देखा जाए तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप कहेंगे गुजरात और राजस्थान, माने आंख बंद करके वेस्ट में श्वेतांबर है, Gujarat Rajasthan known for the Shvetambaras, और डेक्कन, हैदरा और Mysore it is known for the Digambaras. क्योंकि भद्रबाहु कहाँ गया था, साउथ में, तो दिगंबर कहाँ होंगे, साउथ में, क्योंकि भद्रबाहु किसको सपोर्ट करता था, दिगंबर को। तो ये क्वेश्चन एक आता है, ये बात क्लियर है। तो रॉयल, रॉयल पैट्रॉन्स में हमने देखा समय समय पर अलग-अलग लोग हुए। अगर हम ध्यान से देखें तो ट्वेल्थ सेंचुरी के टाइम चालुक्य रूलर कुमारपाल हुआ करता था, जिसने श्वेताम, हाँ, जिसने दिगंबरों में से उस टाइम पर एक पर्सन को सपोर्ट करा है, हेमचंद्र, दिगंबर नहीं, इट इज श्वेतांबर। तो एक श्वेतांबर बहुत बड़े जीनियस हैं, दैट इज हेमचंद्र। तो हेमचंद्र की बातों में आकर के उसने डिसाइड किया कि वो दोबारा से रेजुविनेट करेंगे JAINISM को। ये पहली बात। इसके अलावा अगर आप देखें तो जो ये चालुक्य कादम्ब गंग रूलर है, इनमें अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग रूलर हुए हैं। जैसे अगर आप टेंथ सेंचुरी की बात करते हैं तो टेंथ सेंचुरी के दौरान आपको एक कादम्ब रूलर दिखेंगे सोमदेव। उसके बाद ट्वेल्थ सेंचुरी के दौरान गंगा रूलर नीति मार्ग। ये दोनों रूलर सोमदेव और नीति मार्ग के समय में JAINISM का लिटरेचर और JAINISM का आर्ट एंड आर्किटेक्चर भी काफी डेवलप हुआ। तो समय समय पर इस तरह के नाम आएंगे आपको। और इसी समय में जब साउथ में ये सारी चीजें डेवलप हो रही हैं, आपको दो पर्सन दिखेंगे। एक पर्सन का नाम है गुणभद्र, गुणभद्र, और एक पर्सन का नाम है गुणभद्र, आ जाएगा उसका नाम याद। तो गुणभद्र और अरे यार अभी शाम को बताया मैंने, तो उनके साथ एक एक पर्सन है। ये दोनों बहुत स्टॉन्च इंटेलेक्ट है JAINISM से रिलेटेड। ये इन्हीं पीरियड में, इन्हीं डायनेस्टीज के दौरान डेवलप हुए। तो कुल मिला के रॉयल पैट्रन के केसेस में ये कहेंगे, लेकिन मौर्य, कुषाण, इस तरह के बड़े रूलर का समर्थन बुद्धिज्म की तरह JAINISM को नहीं मिला, जिसे फाइनली गुप्ताज ने तो एंड ही कर दिया। आई बात समझ में? तो ये सारा हम रॉयल पैट्रॉन्स में देखते हैं। इसके बाद कहानी आ जाती है कि इनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा। तो मुझे लगता है ये मैंने कंट्रीब्यूशन करा दिया है जब हम उस दिन क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस कर रहे थे, बट फिर भी सिंपल अगर पॉइंट टू पॉइंट कराना हो तो पॉइंट टू पॉइंट आप कंट्रीब्यूशन ऐसे कर सकते हैं कि सबसे पहला कंट्रीब्यूशन अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट कंट्रीब्यूशन बुद्धिज्म की तरह ही सोशल इक्वालिटी को प्रमोट किया, ठीक है जी। और फिर वो चार व्रत जो बताए वो इंपॉर्टेंट थे ना ट्रेड के लिए, ग्रोथ के लिए, कॉमर्स और इंडस्ट्री के लिए, तो वो लागू करवाए। सबसे इंपॉर्टेंट तो है सोशल इक्वालिटी को प्रमोट कराया। दूसरा बहुत बड़ा सिस्टम उस समय में कास्ट सिस्टम पे अटैक तो नहीं किया, लेकिन फिर भी अपोज किया, ये इंपॉर्टेंट है। तो कास्ट सिस्टम को अपोज किया और वुमेन को इमेंसिपेट किया, तो वुमेन इमेंसिपेशन, वुमेन की एंट्री अलाउड थी इसमें, ठीक है। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है लोकल लैंग्वेजेस को यूज किया, जैसे प्राकृत भाषा, जैसे अपभ्रंश, इन दोनों को विकास किया। और प्राकृत से बाद में जाके सौरासेनी यानी कि मथुरा, सौरा, सॉरी मराठा और साउथ में कन्नड़, इन भाषाओं का विकास किया। तो प्राकृत भाषा का यूज करना, लैंग्वेज में बहुत कुछ देना, अपभ्रंश में लिखने की शुरुआत करना और उसकी ग्रामर प्रोवाइड करना, तो ये बहुत बड़ी बात थी। एजुकेशन सिस्टम के तौर पे इन्होंने काम किया, लिटरेचर इसमें में डेवलप किया।
चौथा अगर हम बात करें तो अनदर, इन्होंने इंटरनेशनल कनेक्शंस नहीं प्रमोट किए बुद्धिज्म की तरह। तो इनके बारे में चौथी चीज़ क्या आ जाती है, आर्ट एंड आर्किटेक्चर। तो जैन की मूर्तियां बहुत मिलती हैं जिसे हम जिन की मूर्तियां कहते हैं। और सेकंड एस्पेक्ट, रणकपुर के मंदिर मिलते हैं, दिलवाड़ा के मंदिर मिलते हैं, केव्स मिलती हैं जगह जगहों पर। तो ये सारी चीज़ें इनके आर्ट एंड आर्किटेक्चर में आती हैं जो इन्होंने भारत को दी हैं। इसके बाद अगर इनके कंट्रीब्यूशन की बात करें तो <clears throat> पेंटिंग की फील्ड में मैंने समझाया था कि पाम लीव्स के ऊपर लिखा करते थे और पाम लीव्स के ऊपर लिखने के साथ साथ उसे गोल्ड डस्ट से पेंट कर दिया करते थे, जिसने वेस्टर्नाइज्ड पेंटिंग स्कूल यानी कि इंडिया का वेस्टर्न पेंटिंग स्कूल को सपोर्ट किया, बल दिया। ये इनके इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट थे। तो लिटरेचर, अ, अ, क्या कहते हैं, राइटिंग है, लैंग्वेज है, आर्ट एंड आर्किटेक्चर है, जिसका जिक्र मैंने मंदिरों का और केव्स का कर दिया। बहुत ही इंटेलेक्चुअल स्कॉलर्स और एजुकेशन सिस्टम है, पेंटिंग है, ये सारी चीज़ें देने का काम JAINISM ने किया और ये इंपॉर्टेंट था। तो जितना बुद्धिज्म में बताया था उसको आप इधर भी जोड़ सकते हैं, सिर्फ एक दो पॉइंट छोड़ करके। इंटरनेशनल रिलेशंस इन्होंने बूस्ट नहीं किए, बुद्धिज्म और JAINISM में यही डिफरेंस है। इसके बाद अगर इनके डिक्लाइन के बारे में आपसे बात की जाए तो जितना बुद्धिज्म का डिक्लाइन था सारा इनका भी डिक्लाइन है, सारा सारा डिक्लाइन लिख देना बस। इसलिए उन्होंने यहाँ पे सिर्फ चार ही पॉइंट लिख दिए हैं कि बहुत तगड़े इंटेलेक्चुअल और बहुत तगड़े सपोर्टर वो खत्म हो गए थे। जो JAINISM है इसमें जो नेगेटिविटीज जिनको कंडेम किया था कभी हिंदुइज्म वाली, वो सारी आ चुकी थी। थर्ड सबसे बड़ी एस्पेक्ट कि जो चीज़ें मना करते थे जैसे मूर्ति पूजा है, आइडल वर्शिप है, ऑफरिंग्स नहीं लेना है, इस तरह की रिलीजियस प्रैक्टिसेस इन्होंने शुरू कर दी थी। अनदर एस्पेक्ट जो फॉरेन रूलर्स हैं उन्होंने आकर के इनका खात्मा किया, जैसे सकाज आए, हुणाज आए और बाद में तुर्क आ गए, उन्होंने आकर के इनको समाप्त किया। अगला एस्पेक्ट, इन्हें बहुत ज़बरदस्त वे में कंपटीशन मिला बुद्धिज़्म और हिंदुइज्म से, ये उस कंपटीशन के सामने टिक नहीं पाए। और नेक्स्ट, इनको रॉयल पैट्रॉनशिप उस लेवल पे मिल ही नहीं पाई क्योंकि वो छिन गई जैसे ही मौर्यास के बाद का टाइम आता है। तो इन्हें उस लेवल पर बुद्धिज़्म और हिंदुइज्म की तरह, बुद्धिज़्म को तो मौर्य और अशोक मिला था, कुषाण कनिष्क मिला था, हिंदुइज्म को पुष्यमित्र शुंग मिला था, गुप्तास मिले थे, इनको कौन मिला था? तो ये सारे नेगेटिव पॉइंट्स रहे, ये उनकी कंपटीशन की बाढ़ में टिक ना पाए, ये हद से ज़्यादा नॉन वायलेंस के कंसेप्ट को प्रमोट करते गए। फॉलोअर्स जो कि उस समय की रियलिस्टिक सिचुएशन में इनके क्लोज नहीं आ सकते थे, इतना नॉन वायलेंस फॉलो करके वो इनसे दूर हो गए। ये सारे कारण हैं जिनकी वजह से ये पिछड़ गए और फाइनली ख़त्म हुए। मुद्दे की बात समझना है, अपने सारे स्किज्म्स के साथ, अपने सारे फैक्शंस के साथ भारत में आज भी बुद्धिज़्म एग्जिस्ट करता है, सॉरी भारत में आज भी JAINISM एग्जिस्ट करता है और बुद्धिज़्म एंड हो गया है। स्टिल आप JAINISM देख सकते हैं अच्छा खासा वेस्टर्न इंडिया में और पंजाब में भी आपको दिख जाएगा, ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो अब हम जब इनका कंपैरेटिव एनालिसिस करेंगे तब आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब मैं वो कराता हूँ, ठीक है, स्टॉप करना है।
हैं JAINISM वर्सेस बुद्धिज्म। तो JAINISM और बुद्धिज्म में बहुत सारी चीजें आपस में मिलती भी हैं, सेम है, पहले उनको शेयर करते हैं। सबसे पहला एस्पेक्ट क्या है दोनों का जो आपस में शेयर होता है? दोनों का जन्म उस एटमॉस्फेयर में हुआ जहाँ पर आर्य सिस्टम और वैदिक सोसाइटी काफी स्ट्रांग और इम्पैक्टफुल हो चुकी थी, यानी कि social, economic, political and cultural background दोनों का सेम रहा ओरिजिन कराने का, पहला बात। दूसरी बात, दोनों का बेसिस सांख्य फिलॉसफी रही, सांख्य दर्शन। जो आगे जाकर के सांख्य दर्शन विकसित होगा उसमें यही कहा जाता है कि गॉड जैसी चीज एग्जिस्ट नहीं करती, ब्रह्म जी एग्जिस्ट नहीं करता, जीव और अजीव दो इंडिविजुअल एस्पेक्ट हैं और जीव और अजीव जिस तरह का बिहेव करते हैं उसी तरह से मैटर फॉर्म रिफॉर्म होता रहता है, अगेन एंड अगेन ये प्रोसीजर चलता रहता है। तो इस तरह का कंसेप्ट, रिचुअलिज्म को फॉलो ना करना, सेक्रीफाइस को फॉलो ना करना, ब्रह्म को, गॉड को एड्रेस ना करना, जीव अजीव की ड्यूअलिटी को, ड्यूअल नेचर को सिग्निफिकेंट मानना, ये सांख्य फिलॉसफी है और ये बुद्ध जैन में कॉमन है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि बुद्ध जैन उपनिषद की किस फिलॉसफी पे बेस्ड थे सांख्य। शंकराचार्य ने इसी बात पे धज्जियाँ उड़ाई थी कि तुमने नया क्या दिया। स्टॉप एक मिनट। तो ये सेकंड एस्पेक्ट सांख्य फिलॉसफी को फॉलो किया, ये कभी मत भूलना, ठीक है। थर्ड एस्पेक्ट है, दोनों का area of operation eastern UP, north और साउथ बिहार रहा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है क्योंकि ये नॉन आर्यन एरिया था एक तरह से, या लेस आर्यन इम्पैक्टेड एरिया था। तो यही कॉमन चीज ने दोनों को सपोर्ट किया क्योंकि यहीं से ट्राइबल कैरेक्टर आता है, यहीं से आपको संघ और गण में रहने की आज़ादी आती है, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट। तो कुल मिलाकर के यहीं से जब वैदिक कल्चर ट्रेडिशन बहुत डीपली आकर के इस कल, इन कल्चर्स को, प्री एग्जिस्टिंग कल्चर्स को मॉडिफाई करना शुरू करेगा, तभी फ्रस्ट्रेशंस जनरेट होंगी और ये इन दोनों के केसेस में सेम रही, तभी ये ब्रीडिंग ग्राउंड बना, तो दोनों यहाँ से विकसित हुए। दोनों के मामले में अगला सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, दोनों ने ही अहिंसा को फॉलो किया है, नॉन वायलेंस को, और ये बड़ी बात है। इसकी वजह से दोनों को ही बिजनेस सोसाइटी का समर्थन मिला। लेकिन अगर हम ध्यान से देखें तो नॉन वायलेंस में JAINISM ज़्यादा स्ट्रांग हुआ, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा एग्रीकल्चरिस्ट सेक्शन उससे दूर हुआ, जिसका बेनिफिट बुद्धिज्म को हुआ, बुद्धिज्म की तरफ गया। दोनों ने ही वेल्थ एक्युमुलेशन को मना किया है, अपरिग्रह की बात दोनों धर्मों ने की है, लेकिन इस मामले में भी JAINISM एक्सट्रीम चला गया, उसने बहुत एक्सेस में जाके कहा कि बिल्कुल भी वेल्थ अर्न नहीं करना। लेकिन JAINISM के फॉलोअर्स ने इसको इस वे में इंटरप्रेट किया कि प्रॉपर्टी की फॉर्म में वेल्थ एकोमुलेट नहीं करना, मतलब आप फिजिकल एसेट्स की फॉर्म में वेल्थ एकोमुलेट नहीं करना, लेकिन अदर एस्पेक्ट्स में आप चीज़ों को एकोमुलेट कर सकते हैं, जैसे मनी है या मैन्युफैक्चरिंग गुड्स है, अदर आइटम, आइटम्स हैं। इसलिए आप नोटिस करेंगे कि बैंकिंग इंडस्ट्री में।